हेलो दोस्तों, आपका aniket academy में स्वागत है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हिंदी से बोलियों का प्रश्न लेकर आया हूँ। बोलियों से संबंधित मैंने एक वीडियो अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है, ये मेरा दूसरा वीडियो है। अगर मेरे चैनल से आप तैयारी करते हैं तो आपका बोलियों से संबंधित एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा। अभी तक मैंने अपने चैनल पे दोस्तों लेखपाल परीक्षा के लिए वर्णमाला का तीन वीडियो अपलोड किया है और अगर तीनों वीडियो से आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपका वर्णमाला से एक भी प्रश्न लेखपाल एग्जाम में या किसी भी एग्जाम में गलत नहीं होगा। और दोस्तों, जो स्टूडेंट बीएड की बीएड परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी मेरे चैनल से कर सकते हैं। बीएड परीक्षा के लिए हिंदी और जीएस का मैंने काफ़ी वीडियो अपने चैनल पे अपलोड किया है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये बोलियों का सेशन। छत्तीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आपका बुंदेली भी आता है और ब्रज भी आता है, कन्नौजी भी आता है। जो बघेली है दोस्तों, यह पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका डी वाला सही हो जाएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया? तो भाषाई आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था, इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका डी वाला सही हो जाएगा। और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि ये प्रश्न आपका हिंदी के प्रश्न पत्र में भी आता है और जीएस के प्रश्न पत्र में भी ये क्वेश्चन आता है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? तो हिंदी की जो खड़ी बोली है वह शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। उनतालीस नंबर प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भोजपुरी बोली की उत्पत्ति हुई है। तो भोजपुरी बोली की जो उत्पत्ति हुई है वह आपका मागधी अपभ्रंश से हुई है। ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं चालीस नंबर पे। तो ग्वालियर की ग्वालियर की बोली है, तो ग्वालियर की बोली जो है दोस्तों यह आपका बुंदेली है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों इकतालीस नंबर क्वेश्चन पे, मगही किस उपभाषा की बोली है? तो मगही दोस्तों आपका ये बिहारी उपभाषा की बोली है। ऑप्शन नंबर इसका डी वाला सही हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ी बोली हिंदी के किस उपभाषा वर्ग के अंतर्गत आती है? तो छत्तीसगढ़ी बोली आपका ये है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है। ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर, ब्रज भाषा है। तो ब्रज भाषा दोस्तों आपका पश्चिमी हिंदी है। ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है। तो वर्तमान हिंदी का जो प्रचलित रूप है वह खड़ी बोली है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है। तो छत्तीसगढ़ी बोली अभी मैंने आपको बताया है कि यह पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आता है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, छियालीस नंबर। हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है। तो ये मैंने ऊपर आपको प्रश्न करा दिया है। तो छत्तीसगढ़ी जो बोली है वो पूर्वी हिंदी है, ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। सैंतालीस नंबर प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्या है, पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोली इनमें से कौन सी है? तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आपका ब्रज भाषा भी आता है, बुंदेली भी आता है और आपका ये ब्रज भाषा भी आता है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत, और खड़ी बोली भी आता है, बांगरू, बांगरू को यानी हरियाणवी, ये भी आपका पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आता है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों कह रहा है पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोली, मतलब पश्चिमी हिंदी में जो प्रमुख बोली है सबसे, वह कौन सी है? तो पश्चिमी हिंदी में सबसे प्रमुख बोली जो है वह आपका ब्रज भाषा है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन पे। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? तो हरियाणवी या बांगरू बोली जो है वह पश्चिमोत्तरी शौरसेनी से, शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं उनचास उनचास नंबर पे। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? तो अवधि का जो युग्म बना है वह पूर्वी हिंदी से बना है, तो अवधि जो है वह पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आता है, इसीलिए ए वाला ऑप्शन सही है। ब्रज भाषा पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आता है, ये भी आपका सही है। भोजपुरी जो है दोस्तों यह बिहारी बोली के अंतर्गत आता है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो युग्म दिया है ये गलत है, इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। पचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। पचास नंबर जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित बोलियों में से पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है। तो पूर्वी हिंदी की जो बोली है वो कौन कौन सी है? तो पूर्वी हिंदी की बोली आपका अवधी हो गया, छत्तीसगढ़ी हो गया और बघेली हो गया। जो भोजपुरी है यह पूर्वी हिंदी की बोली न हो, नहीं है, यह बिहारी बोली है, इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। इक्यावन नंबर प्रश्न देखते हैं क्या है। इक्यावन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संस्कृत भाषा की अपभ्रंश है? तो संस्कृत भाषा की जो अपभ्रंश है वह पाली है, ऑप्शन नंबर इसका डी वाला सही हो जाएगा। बावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। बावन नंबर जो है, इक मनई के दुई बेटवे रहिन, ओमा लहुरा अपने बाप से कहिस, दादा धन मा जवन हमर बखरा लागत होए तवन हमका दे द। इस अव, यह अवतरण हिंदी के किस बोली का है? तो यह आपका अवधी की बोली है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। और यह क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि यह काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा और इसे तैयार कर लीजिएगा। और जितने भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ दोस्तों, चाहे वर्णमाला का हो चाहे बोली का हो, ये सारे क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, या तो बीएड में पूछे गए हैं या तो लेखपाल में पूछे गए हैं, किसी न किसी एग्जाम में पूछे ही गए हैं। तिरपन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। ताले के पानी पताले गए बे, बेटी, पुरैनी गई कुम्हिलाई हो, गंगा जमुना बीच रेती परतु है, कैसे कै रचऊं बियाह रे। उक्त गीत किस बोली का है? तो यह ब्रज भाषा का है। ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। विनय पत्रिका की भाषा है, तो विनय पत्रिका की भाषा आपका ब्रज भाषा का है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों पचपन नंबर क्वेश्चन पे। बांगरू किस उप उपभाषा वर्ग की बोली है? तो बांगरू को यानी हरियाणवी बोली भी कहते हैं। तो बांगरू जो होता है यह आपका पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। छप्पन नंबर प्रश्न पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं पड़ती है? तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आपका ब्रज भाषा भी आता है, बुंदेली भी आता है, कन्नौजी भी आता है। तो अवधी जो जो दोस्तों यह आपका पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आता है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। संतावन नंबर प्रश्न देखते हैं क्या है। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती? <clears throat> तो यहाँ पे जो तेलुगु है यह हिंदी बोली के अंतर्गत नहीं आती, इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका डी वाला सही हो जाएगा। अंठावन नंबर प्रश्न देखते हैं। ब्रजबुली ब्रजबुली नाम से जानी जाती है, तो ब्रजबुली नाम से पुरानी बांग्ला को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी वाला सही हो जाएगा। उनसठ नंबर प्रश्न देखते हैं दोस्तों। उनसठ नंबर प्रश्न है, रोहतक हिसार करनाल कौन सी बोली का क्षेत्र है? तो रोहतक हिसार करनाल जो है वह बांगरू यानी हरियाणवी बोली का क्षेत्र है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा।
बासठ नंबर प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। बासठ नंबर जो प्रश्न है वह उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक एवं सबसे कम बोली जाने वाली बोली है। तो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक और सबसे कम बोली जाने वाली जो बोली है यह अवधी है और बघेली है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। आगे देखते हैं तिरसठ नंबर क्वेश्चन, आदिकाल में किस भाषाओं की अधिकता थी? तो आदिकाल में आपका राजस्थानी भी था, अपभ्रंश भी था और पाली भी था। इन तीनों भाषाओं की अधिकता थी, इसलिए उक्त सभी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका डी वाला सही हो जाएगा। चौसठ नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। भाषा को किन रूप में विभाजित किया गया है? तो भाषा को दोस्तों बोली और शैली में विभाजित किया गया है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों सही हो जाएगा यही। पैंसठ नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। फर्रुखाबाद में कौन सी बोली बोली जाती है? तो फर्रुखाबाद में आपका कन्नौजी बोली बोली जाती है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों छाछठ नंबर पे। अपभ्रंश में नागर एवं ब्राचड़ भेद किसने किया? मार्कंडे ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों सड़सठ नंबर पे। इंदौर उज्जैन की बोली को क्या नाम दिया गया है? तो इंदौर और उज्जैन को उज्जैन जो है ये मालवा का क्षेत्र है, इसीलिए यहाँ पे मालवी बोली बोला जाता है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों अड़सठ नंबर पर। तुलसीदास की कौन सी रचना ब्रज भाषा में रचित है? तो तुलसीदास की जो रचनाएं हैं वो कवितावली, बीनावली, विनय पत्रिका और गीतावली है। तो ये तीनों जो हैं यह आपका ब्रज भाषा में रचित हैं, इसीलिए यहाँ पे उक्त सभी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों उनहत्तर नंबर पे। बांदा व चित्रकूट में बोली जाने वाली बांदा और चित्रकूट में आपका बघेली बोली बोली जाती है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। भोजपुरी कहाँ की प्रमुख बोली है? तो भोजपुरी आपका पूर्वांचल में सबसे अधिक बोला जाता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पाली किस धर्म की भाषा है? तो पाली बौद्ध धर्म की भाषा है, ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, किस बोली में सर्वाधिक फिल्में बनाई गई हैं? तो आपका भोजपुरी फिल्म में आप लोग जानते हैं कि सर्वाधिक फिल्में बनाई जाती हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा।
उन्नाव रायबरेली जिले में कौन सी बोली बोली जाती है? तो उन्नाव और रायबरेली में आपकी खड़ी बोली बोली जाती है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा तिहत्तर नंबर क्वेश्चन का। आगे देखते हैं दोस्तों चौहत्तर नंबर प्रश्न, गोरखपुर एवं आजमगढ़ किस बोली के क्षेत्र हैं? तो गोरखपुर और आजमगढ़ जो है दोस्तों ये भोजपुरी के क्षेत्र हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की खड़ी बोली और भोजपुरी भोजपुरी भी बोली जाती है। उत्तर प्रदेश की खड़ी बोली और भोजपुरी भी बोली बोली जाती है। यह देखते हैं पचहत्तर नंबर क्वेश्चन, तो उत्तर प्रदेश की खड़ी बोली और भोजपुरी बोली विदेशों में भी बोली जाती है, भारत में भी बोली जाती है और उत्तर प्रदेश में बोली ही जाती है। भोजपुरी जो बोली जाती है विदेशों में और मॉरिशस में बोली जाती है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उक्त सभी सही हैं। छिहत्तर नंबर प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। छिहत्तर नंबर प्रश्न है, हिंदी में डायलेक्ट किसे कहते हैं? तो हिंदी में डायलेक्ट जो कहा जाता है वह उपभाषा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। सतहत्तर नंबर प्रश्न पे चलते हैं, इनमें से कौन सी बोली बिहारी वर्ग वर्ग की है? तो बिहारी वर्ग की जो बोली है वो आपका मगही है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। बुंदेली आपका पश्चिमी है या पंजाबी है और या बंगाली है, ऑप्शन नंबर डी वाला, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। मगही जो है वो बिहारी बोली है। आगे चलते हैं दोस्तों अठहत्तर नंबर क्वेश्चन पे, हिंदी की आदि जननी है। तो हिंदी की जो आदि जननी है वह संस्कृत है, इसका बी वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, अंतर्वेदी नाम से जानी जाने वाली बोली है। तो अंतर्वेदी नाम से जाने जान, जाने जाने वाली जानने वाली बोली जो है वह ब्रज भाषा है। ऑप्शन नंबर इसका ए वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों अस्सी नंबर पे, कोनो आदमी के दू छोकरा रहीस वाक्य में प्रयुक्त बोली है। तो यह छत्तीसगढ़ की बोली है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। इक्यासी नंबर प्रश्न पे चलते हैं, राजस्थानी भाषा का उद्भव जिस क्षेत्रीय अपभ्रंश से हुआ उसका नाम क्या है? तो राजस्थानी भाषा का जो उद्भव हुआ था वह शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। बयासी नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, निम्न में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा है? तो उर्दू जो है यह उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा।
चौरासी नंबर प्रश्न पे चलते हैं। भाषा की मूल इकाई है तो भाषा की मूल इकाई जो होती है वह ध्वनि होती है। पचासी नंबर प्रश्न पे चलते हैं। इनमें से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है? तो पूर्वी हिंदी की जो बोली है वह आपका अवधी भी है, बघेली भी है और आपका छत्तीसगढ़ी भी है। यहाँ पे जो कौरवी है दोस्तों, यह आपका यानी खड़ी बोली, यह पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी वाला सही हो जाएगा, कौरवी। छियासी नंबर प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? तो छत्तीसगढ़ी आपका पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आता है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। सत्तासी नंबर प्रश्न पे चलते हैं। हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित है? तो हिंदी खड़ी बोली आपका शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित है, ऑप्शन नंबर इसका बी वाला सही हो जाएगा। अट्ठासी नंबर प्रश्न पे चलते हैं। अधोलिखित में से कौन बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश की जो बोली है वह भोजपुरी नहीं है, क्योंकि भोजपुरी यह बिहारी की बोली है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। नवासी नंबर प्रश्न पे चलते हैं। कन्नौजी बोली किस जनपद में बोली जाती है? तो कन्नौजी बोली हरदोई जनपद में बोली जाती है। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, नब्बे नंबर। फैजाबाद जनपद में बोली जाने वाली बोली है। तो फैजाबाद में जनपद में जो बोली बोली जाती है वो आपकी अवधी बोली बोली जाती है। ऑप्शन नंबर इसका डी वाला सही हो जाएगा। और आज का लास्ट प्रश्न जो है इक्यानवे नंबर है, यह हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं? तो हिंदी भाषा में अट्ठारह बोलियां हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी वाला सही हो जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। और दोस्तों अगर मेरे चैनल से आप हिंदी की तैयारी करते हैं, लेखपाल एग्जाम की प्रैक्टिस करते हैं, तो आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि मैं दोस्तों चैप्टर वाइज जो है वो हर चैप्टर का प्रैक्टिस करवा रहा हूँ। इस वजह से आपका एक भी प्रश्न आपका छूट नहीं पाएगा। और मैं अपने वीडियो में वही प्रश्न लेकर आता हूँ जो एग्जाम में पूछा गया, आप देख भी सकते हैं वीडियो को। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है आप और समझाने में भी। चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।